इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग कर जब तक आप इसे लेना जारी रखते हैं, तब तक यह दोरे को रोकने में मदद करता है। इसे धीरे धीरे बढ़ाया जा सकता है, इसे आमतोर पर दीर कालिक उपचार के रूप में सलाह दी जाती है। इस दवा के कुछ सामान्य साइड इफेक्ट्स में चक्कर आना, सिर्दद, जी में चलाना और उल्टी शामिल हैं। आप व्यवहार में बदलाव, आकरामक व्यवहार, जलन, उतेजन, आधी का भी अनुभव कर सकते हैं। साइड इफेक्ट्स पहले कुछ हफ्तों के दौरान अधिक सामान्य होते हैं और आमतोर पर कम हो जाते हैं, क्यूंकि आपका शरीर दवा के लिए अभ्यस्त हो जाता है। इनमें से अधिकांच दुश्प्रभावों के लिए चिकित्सा सहायता की आवश्यक्ता नहीं होती है, लेकिन उनमें से कुछ गंभीर हो सकते हैं। इस दवा के साथ हिलाज किये जा रहे बहुत कम लोगों के मन में खुद को नुकसान पहुचाने या मारने का विचार आया है। अपने चिकित्सक से संपर्ट करें यदि आपका मूड बत्तर के लिए बदलता है। इसे लेने से पहले आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए कि क्या आपको लिवक या किड्नी से संबंधित समस्याएं, अवसाद या आत्महत्या के विचार हैं। और यदि आप गर्भवती हैं या गर्भवती होने की योजना बना रही हैं। स्तनपान कराने वाली माताओं को भी इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें। और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें। और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।